आज हम सब स्वतंत्रता संग्राम के महान नायक Netaji Subhash Chandra Bose की 126 जयंती पर उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने आए हैं। केंद्रीय कक्ष में भारत के अलग-अलग राज्यों से हमारे युवा विद्यार्थी साथी हैं, जिसमें एक संपूर्ण भारत यहाँ पर आज मुझे देखने को मिल रहा है। मैं इस केंद्रीय कक्ष में आप सबका अभिवादन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। Netaji Subhash Chandra Bose का त्याग, बलिदान प्रत्येक भारतीय को हमेशा नई प्रेरणा देता है, नई दिशा देता है। उनका संघर्ष, उनका विचार नौजवानों में देश सेवा के लिए नई दिशा देता है, संकल्पित भाव देता है। आज उनकी जयंती पर हम सब उनको शत-शत नमन करते हुए उनके विचारों, उनके आदर्शों, उनके जीवन के संघर्षों को आत्मसात करेंगे और भारत की नई दिशा तय करेंगे। Netaji Subhash Chandra Bose का इतना विराट व्यक्तित्व है, उनके नाम से ही देश के हर नौजवान में नई ऊर्जा, नई शक्ति का संचार होता है। और हम सब के लिए, भारत में विशेष रूप से नौजवानों के लिए उनके आदर्श जीवन, उनका आदर्श संघर्ष निश्चित रूप से हमें नई राष्ट्रभक्ति का संचार करता है। उनकी अद्भुत नेतृत्व क्षमता, उनका आत्मविश्वास, स्वाभिमान, चुनौतियों से लड़ने की शक्ति और एक विजन था भारत के लिए, और उसी विजन पर आज देश आगे चल रहा है। नेताजी भारत के समृद्ध गौरवशाली इतिहास पर हमेशा गर्व करते थे। उनके सांस्कृतिक विरासत पर उनका भरोसा था कि एक दिन भारत आत्मनिर्भर बनेगा, आत्मविश्वास के साथ, स्वाभिमान के साथ एक आधुनिक भारत बनेगा, जो सपना हम आज पूरा होते हुए देख रहे हैं। उनके जीवन में एक हमेशा स्पष्ट संदेश था कि हर चुनौतियों से, हर कठिन से कठिन संघर्ष से हमको मुकाबला करना चाहिए। इसलिए अनवरत अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए उन्होंने जीवन भर संघर्ष किया और उनका यही जीवन दर्शन आज हमको नई दिशा देता है कि व्यक्ति के जीवन में जब कोई विचार आए, उस विचार को पूरा करने के लिए उनके मन में संकल्प होना चाहिए, ऊर्जा होनी चाहिए। और मैं देख रहा हूं भारत के नौजवानों की इनोवेशन की क्षमता, उनके नए रिसर्च करने की क्षमता, उनकी नई सोच की क्षमता और अपनी बौद्धिक क्षमता से नए भारत बनाने का सपना आज मैं देख रहा हूं। नेताजी भारत का ऐसा ही भारत को देखना चाहते थे, इसलिए हम सब यहां पर आए हैं उनके जीवन दर्शन को समझने के लिए। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि किस तरीके से हमारे विद्यार्थी नौजवान उनके जीवन के बारे में, उनके जीवन दर्शन के बारे में अपने वक्तव्य में बता रहे हैं। मुझे आशा है आने वाले समय में भारत इसी तरीके से चुनौतियों स्वाभिमान से आगे बढ़ता रहेगा और भारत का नौजवान के मन में इसी तरह के विचार होंगे जो नेताजी सुभाष चंद्र के विचारों में थे। और इसलिए भारत के हर कण कण के नौजवान में, उसके विचार में, उसके संकल्प में एक दृढ़ इच्छा शक्ति, एक नए आत्मविश्वास के साथ नए भारत का निर्माण और नेताजी के सपनों का भारत बनाने का विचार हम सब इस केंद्रीय कक्ष से लेकर जाएं। मैं पुनः आप सबको धन्यवाद देता हूं कि आज आप बड़ी दूर दूर से यहां पर आए हैं। निश्चित रूप से यहां से जो संकल्प लेकर जाएंगे, जो विचार लेकर जाएंगे, जो नेताजी के विचारों पर अलग-अलग विद्यार्थी जो अपने विचार व्यक्त करेंगे, उन विचारों को अनवरत लेकर जाना है। और अनवरत जब तक अपने लक्ष्य को पूरा न कर लें, जब तक हर चुनौतियों, कठिनाइयों का सामना करते हुए भी अपने संकल्प को सिद्धि तक पहुंचाना है, यही हमारा संकल्प है। और इसी के साथ जय हिंद नारे के साथ बोलेंगे, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। धन्यवाद।